नमस्कार आपका स्वागत है दोस्तों दिवाली सनातन धर्म का प्रमुख त्योहार है जिसकी शुरुवात धंतेरस से हो जाती है हर साल कार्तिक मास की कृष्न पक्ष की त्रयोदशी तिथी को धंतेरस का त्योहार मनाया जाता है मान्यता है कि धन्तेरस के दिन मा लक्ष्मी और धन्वंतरी देवता समुद्र मन्थन से प्रकट हुए थे जिसके परिणाम स्वरूप धन्तेरस के दिन माता लक्ष्मी, कुबेर देव, धन्वंतरी और मृत्यु के देवता यमराज का पूजन किया जाता है वैदिक पंचान के मुताबिक इस वर्ष 10 नवंबर शुक्रवार को धन्वंतरी जयन्ती अर्थात धन्तेरस मनाई जाएगी इस साल धन्तेरस पूजा का शुभ मुहूर्थ शाम 5 बचकर 47 मिनट से लेकर शाम 7 बचकर 43 मिनट तक रहेगा धन्तेरस के दिन बाजार से खरीदारी करके कोई नई वस्तु घर में लाने का चलन होता है लोग इस दिन नए वाहन, वस्तर, सोने चांदी तथा स्टील से बने बरतन आदी लाते हैं लेकिन दोस्तों अगर आप धन 13 के दिन मोरपंख लेकर अपने घर पर आते हैं और इसे एक विशिष्ट दिशा में विशिष्ट स्थान पर रखते हैं, तो आपको इसके बहुत ही शुब परिनाम देखने को मिल सकते हैं. ये मोरपंख आपके भाग्य को प्रबल बना देंगे, आपकी दरिद्रता को पूरी तरह से समाप्त करके आपको धन संपत्ती प्रदान कर सकते हैं. मोरपंख को धन 13 के दिन लाना बहुत ही शुब माना जाता है, और खास कर माता लक्ष्मी को मोरपंख सबसे अधिक प्रिय हो वास्तू शास्त्र के अनुसार मोरपंख का घर में होना बहुत शुब होता है. यह जिस स्थान पर भी होता है, वहां की नकारात्मक उर्जा को नष्ट कर देता है. शास्त्रौं में मोरपंख को सुक समरिध्धी का प्रतीक माना जाता है, यह अत्यंत चमतकारिक होने के लेकिन वास्तुशास्त्र में मोरपंख को घर में रखने के नियम बताये गए हैं। लेकिन धन संपत्ती के आकर्शन के लिए इसका सबसे अधिक उपियोग किया जाता है। लेकिन वास्तुनियम दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं मोरपंख के धार्मिक महत्व के बारे में। प्राचीन शास्त्रों में मोरपंख को इतना महत्व क्यों दिया जाता है। दोस्तों हमारे प्राचीन पुरानों में मोरपंख को एक चमतकारिक यंत्र माना गया है। इसका प्रयोग कई प्रकार की तांत्रिक क्रियाओं में भी किया जाता आ रहा है। तंत्र साधनाओं में इसका प्रयोग करके सम्मोहन, शत्रुनाश तथा बुरी शक्तियों को नश्ट किया जाता था। इसके अलावा जोतिश विद्या में भी मोरपंख का प्रयोग किया जाता है। जोतिश शास्त्र में मोरपंख से जुड़े उपाय भी बताये गए हैं। आयुरवेद आदी ग्रंथों में विवध व्याधियों तथा रोगों को नश्ट करने में भी मोरपंख सहायक होता है। मोरपंख घर से बुरी शक्तियों को दूर तो रखता ही है। साथ सर्प आदी विशैले जानवर मोरपंख के भैसे घर में प्रवेश नहीं करते हैं। इसलिए वन में निवास करने वाले लोग इसे अपने घर के पास रखते थे। मोर से जुड़ी पुरानों में कई कथाएं लिखी हुई है। पक्षी शास्त्र में मोर से जुड़ी एक कथा का वर्णन मिलता है। प्राचीन युग में संध्या नाम का एक असुर हुआ करता था। वह बहुत ही शक्तिशाली और बड़ा तपस्वी था। गुरु शुक्राचार्य से विद्या प्राप्त करके संध्या नाम का असुर देवताओ को अपना शत्रु मानने लगा था। उसने ब्रम्ह देव और भगवान शिव से वर्दान प्राप्त किया और बहुत अधिक शक्तिशाली बन गया। उसके बाद उसने स्वर्ग पर आक्रमन किया और कई देवताओ को बंदी बना लिया। लेकिन उस असुर को पराजित करने के लिए देवताओ ने एक योजना बनाई और उसके लिए उन्होंने मोर की सहाय ताली। सभी देवता और नौगरह मोर के पंखों में विराजित हो गये। जिससे मोर बहुत ही अधिक शक्तिशाली बन गया और विशालकाय रूप धारण करके उस मोर ने संध्या असुर पर आक्रमन कर दिया। इस युद्ध में संध्या असुर का वध हो गया और देवताओं को उनका आधिपत्य फिर से प्राप्थ हुआ। सभी देवताओं ने मोर की प्रशंसा की और उसे भी पूजनिय होने का वर्दान दे दिया। तभी से मोर को बहुत ही पवित्र माना जाता है। जिस स्थान पर भी मोर पंक होता है, वहाँ पर नौ ग्रहों का अशुब प्रभाव नहीं पड़ता है। दोस्तों केवल रिशी मुनी और देवता ही नहीं, बलकि भगवान श्री कृष्ण भी मोर की प्रशंसा करते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने मोर की श्रिष्टा का वर्णन किया है, और उन्होंने मोर के पंक को अपने मुकुट में धारण करके मोर की श्रिष्ट होने का प्रमान भी दिया है। मोर पंख के बिना भगवान श्री कृष्ण कही पर भी नहीं जाते हैं, श्री कृष्ण कहते हैं मोर शांती और प्रेन का प्रतीक है, मोर सुख समरिधी का भी प्रतीक है, मोर का पंख मनुष्य की हर प्रकार की नकारात्मक शक्ती से रक्षा करता है, दोस्तों मोर को विविध देवी देवताओं के प्रतीक के रूप में पुरानों में दिखाया गया है। इसलिए विद्यार्थियों को अपने पास मोरपंख अवश्य रखना चाहिए। यदि आप घर में बासुरी में मोरपंख डाल कर अपने घर में रखते हैं, तो इससे परिवार में सुक शान्ती का वातावर्ण निर्मान होता है। दोस्तों हमारा घर एक मंदिर की तरह होता है। अगर इसमें रहने वाले सदस्य रोज आपस में जगडा करने लगे, तो यह मंदिर कम युद्ध का मैदान अधिक लगने लगता है। घर में कलेश और जगडे होने के कई कारण हो सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ा कारण होता है घर में नकारात्मक उर्जा का प्रवेश करना। लेकिन हमारे घर में ये नकारात्मक उर्जा आखिर कहां से प्रवेश करती है और इस नकारात्मक उर्जा को दूर करने के लिए कौन से उपाय करने चाहिए। वास्तु शास्त्र के अनुसार प्रत्येक घर में नकारात्मक उर्जा फैलाने वाली चीजे मौजूद होती है। इन वस्तों के बिना हमारा घर चल नहीं पाता है। इन वस्तों को तो हम घर से बाहर नहीं निकाल सकते हैं, लेकिन उस नकारात्मक उर्जा को अवश्य बाहर निकाल सकते हैं। इसके लिए हमें मोरपंख का प्रयोग करना चाहिए। धन तेरस के दिन आप तीन मोरपंख ले और उसे अपने घर के मुख्य द्वार के पास हवा में जोर-जोर से हिलाएं, इससे आपके घर के अंदर की नकारात्मक उर्जा आपके घर से बाहर चली जाएगी। अगर आप रोज सुबह ऐसा करते हैं, तो आपके घर के अंदर की संपूर्ण नकारात्मक उर्जा धीरे-धीरे समाप्थ हो जाएगी और आपके घर में सकारात्मक वातावर्ण का निर्मान होगा। इसी बात को ध्यान रखते हुए, आज हम आपको बताएंगे की घर में वो कौन सी तीन जगह है, जहाँ पर आपको मोर्पंख जरूर रखना चाहिए और इन जगहों पर अगर आप मोर्पंख रख देते हैं, तो आपके घर में भी सबसे अधिक सकारात्मक उर्जा बनी रह तो आप धन तेरस के दिन अपने मुख्यद्वार के उपर गणेश जी की प्रतिमा रखे और प्रतिमा की दोनों और मोर्पंख अवश्य रखे, इससे आपके घर में किसी भी प्रकार की नकारात्मक उर्जा प्रवेश नहीं कर पाएगी, यदि आपका मुख्यद्वार वा अगर घर के सदस्यों पर ग्रहों का दुश प्रभाव है, अथवा ग्रहों की स्तिथी खराब चल रही है, तो धन तेरस के दिन मोर पंख ले और उस पर गंगाजल अथवा शुद्ध जल का छिड़काव करे, फिर इसे ऐसे स्थान पर रख दे, जहां पर ये किसी को दिखा इससे ग्रह शांत होने में मदद मिलती है, तीसरी बात बुरी नजर से बचने के लिए, अगर घर के किसी सदस्य अथवा बालक को बुरी नजर लगी है, या उस पर किसी की बुरी नजर का प्रभाव पड़ा है, तो सोते समय उस व्यक्ती के तकिये के नीचे मोर पंख रख और दूसरे दिन इसे किसी बहते जल में अथवा कुवे में डाल दे, इससे बुरी नजर उतर जाती है, चौथी बात पढ़ाई में मन नहीं लगता है, अगर घर के विद्यार्थियों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है, उनकी याददाश्ट कमजोर है, पढ़ाई करते स समय बार-बार नींद आती है, तो विद्यार्थियों को मा सरस्वती के सामने मोरपंख रखकर दूसरे दिन उस मोरपंख को अपनी किताबों में रखना चाहिए, इससे विद्यार्थियों में एक आगरता बढ़ेगी और मा सरस्वती की कृपा बनी रहेगी, पांचवा दिन हनुमान जी की मस्तक का सिंदूर मोरपंख पर लगाए और सुभा के समय बिना नहाये ही, इसे बहते हुए जल प्रवाह में अथवा कुवे में डाल दे, इससे शत्रों से छुटकारा मिलता है, छटी बात मनवांचित फल प्राप्ती के लिए, अगर मन की कोई इच्छ अधूरी है, कई दिनों तक कोशिश करने के पश्चात भी मन वांचित फल प्राप्त नहीं होता है, कारियों में बार-बार रुकावट आ रही है, तो आप राधा कृष्न के मंदिर में जाकर भगवान श्री कृष्न को मोरपंख चढ़ाए, अथवा घर में ही श्री कृष होते हैं, आपसी प्रेम कम होने लगा है, तो उनके बेडरूम में दक्षिन पूर्व की दिशा में मोरपंख रख देना चाहिए, इससे दोनों के बीच में प्रेम बढ़ेगा और आपसी मनमुटाफ कम होगा, आठवा उपाय धन में व्रिधी के लिए, अगर धन की कमी है, अचानक धन खर्च हो जाता है, तो घर में तिजोरी अवश्य बनाएं, तिजोरी रखते समय ध्यान रहे, तिजोरी को पश्चिम की दिवार पर सटा कर रखे और उसका मुख पूर्व दिशा की ओर हो, इससे देवराज की कृपा दृष्टी बनी रहेगी, साथ ही मा पश्मी की पूजा में मोर पंख रखकर उसे तिजोरी में रखे, इससे घर में सुख समरिध्धी आती है और धन की कमी महसूस नहीं होती है, यदि धन की समस्या आ रही है, तो घर के अगने कोन में अर्थात दक्षिन पूर्व दिशा में अपनी कमर से उपर कंधे की उचा किसी ऐसे स्थान पर रखे, जहां पर आने जाने वाले लोगों की नजर सबसे ज्यादा पड़ती है, असल में मोर का पंख नकारात्मक उर्जा को अवशोशित करता है, इसलिए आपको इसको ऐसे स्थान पर लगाना चाहिए, जहां ये सभी को नजर आए, मोर के पंख का य आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी, विडियो को लाइक जरूर करे और कमेंट में सच्चे दिल से जैश्री कृष्ण और जैमा लक्ष्मी अवश्य लिखे, साथ ही आप इस चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी ही आध्यात्मिक जानकारी प्राप आप सभी का धन्यवाद